हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे Synchronous Motor के वी कर्व की। तो देखिए इसमें क्या होता है कि we have already seen that the power factor of a synchronous motor can be controlled by variation of field current IF. तो सबसे पहले हम आज का टॉपिक लिख लेते हैं, synchronous motor, synchronous motor V curve, V curves. ठीक है, तो हमने ये देखा, ऑलरेडी देखा हुआ है कि पावर फैक्टर जो है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं by variation of field current IF। मतलब जो पावर फैक्टर है से that is cos phi, that can be controlled with the help of IF। और ये चीज़ और हम लोग पिछले लेक्चर्स में देख चुके हैं, वीडियो लेक्चर्स में अपने, कि it has also been observed that the armature current IA changes with the change in field current IF। और जो आर्मेचर करंट होती है that also changes with IF, यानी ये भी और ये भी। Let us assume that the motor is operating at no load. If the field current is increased from this small, the armature current IA decrease, decreases until the armature current becomes minimum. मतलब अगर हम ये मान लें कि if we assume that the motor is operating at no load, if the field current is increased from this small, the armature current IA decreases until the armature current becomes minimum. और फिर मिनिमम पॉइंट पे क्या होता है, at this minimum armature current the motor is operating at unity power factor. Up to this point the motor was operating at a lagging power factor. फिर मिनिमम पॉइंट पे मोटर ऑपरेट करेगा यूनिटी पावर फैक्टर पे, और उसके बाद भी if the field current current is increased further the armature current increases again at the motor starts to operate at a leading power factor. ठीक है, तो यानी कि जैसे जैसे हम ये जो फील्ड करंट है हमारी, इसको पहले हम इंक्रीज करते हैं तो आर्मेचर करंट क्या होती है, डिक्रीज होती है। या आप ऐसे समझ लीजिए कि आईएफ को जब हम इंक्रीज करते हैं शुरू में तो आर्मेचर करंट डिक्रीज होती है, फिर इंक्रीज करते करते एक वैल्यू ऐसी आती है कि आर्मेचर करंट मिनिमम पे आ जाती है, ठीक। और फिर उसके बाद जब हम आर्मेचर करंट इंक्रीज करते हैं, सॉरी फील्ड करंट, तो आर्मेचर करंट भी इंक्रीज करने लगती है। तो इस स्थिति में वो कह रहा है कि लैगिंग पावर फैक्टर होता है, लैगिंग पावर फैक्टर यहाँ पे जब ये मिनिमम पे हो जाता है तो यूनिटी पावर फैक्टर होता है, motor is operating at unity power factor. And उसके बाद भी हम फील्ड करंट जब इंक्रीज करते रहते हैं तो आर्मेचर करंट भी इंक्रीज होती है, लेकिन उस समय मोटर काम ऑपरेट करती है लीडिंग पावर फैक्टर। तो ये इसका बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन होता है कि फील्ड करंट के साथ साथ पावर फैक्टर कैसे चेंज होता है। अब इसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिए हम आई ए और आई एफ में एक हम ग्राफ प्लॉट करें at no load, the lowest curve is obtained. मतलब क्या हुआ कि सपोज कीजिए अगर हम यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ करते हैं, हमने यहाँ पे ये ले लिया वाई एक्सिस, ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस। अब इस पे हमने दिखाया इधर ये हो गया फील्ड करंट, फील्ड करंट हो गई आई एफ, और इधर हमने दिखाया आर्मेचर करंट हो गई आई ए। ये हमने लिख दिया आर्मेचर करंट आई ए, ठीक। अब जब आप ग्राफ ड्रॉ करेंगे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे जो ग्राफ आएगा वो से सपोज कीजिए इस तरह आएगा। ये हमने लिया, फील्ड करंट बह रही है, आर्मेचर करंट कम हो रही है, होते होते एक मिनिमम पॉइंट पे आएगी और मिनिमम पॉइंट के बाद फिर ये भी इंक्रीज करने लगेगी। ये हो गया, ठीक। तो ये स्थिति हो जाएगी किस पे, नो लोड पे, ठीक। फिर आपने क्या किया, मान लीजिए आपने लोड कुछ बढ़ा दिया, हाफ लोड कर दिया, तो कर्व आएगा वो भी ऐसे ही आएगा इस तरह। ये हो गया हाफ लोड पे। और फिर आपने लोड और बढ़ा दिया, फुल लोड कर दिया, तो फिर ऐसे ही कर्व आएगा और ये हो जाएगा फुल लोड पे। तो जब हम कर्व ड्रॉ करेंगे वो इस तरह आएगा, ठीक है। अगर हम प्रोसीजर को रिपीट करेंगे बार बार तो family of curve is obtain in this manner. Clear. अब इसमें क्या है कि ये जो देखिए ये, ये अगर हम मिनिमम पॉइंट ले लें, ये ये ये, ठीक, तो क्या होगा कि इसके इधर का जो रीजन है ये लैगिंग, ये हो जाएगा आपका lagging power factor region, this is lagging power factor region, ठीक है। उसके बाद ये हो जाएगा लीडिंग पावर फैक्टर रीजन, और यूनिटी पावर फैक्टर का अगर हम लोकस ड्रॉ करेंगे, अगर हम लोसाई ड्रॉ करते हैं तो यूनिटी पावर फैक्टर का जो लोसाई आएगा वो सपोज कीजिए इस तरह आएगा, ये इस तरह, ये हो जाएगा हमारा लोकस ऑफ, ये जो लाइन हमने बनाई हुई है ये, ठीक है, ये लाइन क्या हो जाएगी, ये लाइन हो जाएगी locus of unity power factor. Clear. तो इस तरह से आपका V curves आ जाएगा ऑफ ए Synchronous Motor. तो इसको आप लिख सकते हैं कि this is V curves of a synchronous motor. तो इस तरह से आप वी कर्व ड्रॉ कर सकते हैं किसी भी Synchronous Motor के डिफरेंट ऑपरेटिंग कंडीशंस के लिए। अब इसमें इसको वी कर्व इसलिए बोलते हैं कि देखिए जैसे कर्व का आप शेप देख रहे हैं ना, तो जो कर्व का शेप है वो वी की तरह है। तो since the shape of these curves resembles the letter V, इस तरह, that is why these curves are commonly known as V curves of a synchronous motor. ठीक, hence the V curves are plots of stator current versus field current for different constant loads. The point at which unity power factor occurs is at the point where armature current is minimum. तो देखिए इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे आर्मेचर करंट मिनिमम होती है। The curve connecting the lowest point of all V curves, तो ये जो हमने जैसे ये जो हमने कनेक्ट किया ना इस पॉइंट को, इस पॉइंट को, इस पॉइंट को एंड सो ऑन, तो इस लाइन को क्या कहते हैं, this is called unity power factor compounding curve. ठीक है, similarly the compounding curves for 0.8 power factor lag and 0.8 power factor lead can also be shown. अब देखिए जैसे ये आपने बनाया है, अगर हमने कहा कि कंपाउंड, ये जो लाइन है ये कंपाउंडिंग कर्व कहलाती है। अब हमने कहा कि ऐसे ही आप कंपाउंडिंग कर्व ड्रॉ कीजिए 0.8, 0.8 पावर फैक्टर लैग के लिए और 0.8 पावर फैक्टर लीड के लिए। तो मान लीजिए अगर उसी में मान, हम उसी कर्व में हम ड्रॉ करते हैं, सपोज कीजिए वापस हम चलो चलते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करेंगे तो देखिए वो कर्व इस तरह से आएगा। इसको हम लोग और कोई से ये कलर ले लेते हैं, यहाँ पे इसको आप ड्रॉ करेंगे तो ये कर्व आपका ये आया और यहाँ से आप इसको ऐसे ले जाइए। ठीक, तो ये जो हो जाएगा पावर फैक्टर, ये जो हो जाएगा ये हो जाएगा पावर फैक्टर 0.8 लैगिंग, और ये हो जाएगा इधर का पावर फैक्टर 0.8 लीडिंग। तो इस तरह से आप जो है कर्व ड्रॉ कर सकते हैं। The compounding curve for the other power factor can also be drawn in the same manner. The loci of constant power factor points on the V curves are called compounding curve. तो ये जो लोसाई है, ये this one, this is called compounding curve.
ठीक है, the compounding curve show the manner in which the field current should be varied in order to maintain constant power factor under changing loads. Points to the right of the unity power factor compounding curve correspond to over excitation, यानी इसके इधर का जो एरिया है, देखिए मैं इसी के अंदर बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा ध्यान समझ, इसके जो राइट साइड का एरिया है, इधर वाला, ये जो एरिया है राइट साइड वाला, ये ओवर एक्साइटेशन कहलाता है, ओवर एक्साइटेशन। और जो लेफ्ट साइड का एरिया है इधर वाला, ये, ये कहलाता है under excitation. This is called under excitation. ठीक, अब इसमें क्या होता है कि the V curves are useful in adjusting the field current. Increasing the field current IF beyond the level for minimum armature current results in leading power factor. Similarly decreasing the field current IF below that for minimum armature current results in lagging power factor. Therefore, by controlling the field current of a synchronous motor, the reactive power supplied or consumed from the power system can be controlled. मतलब अगर आप फील्ड करंट को कंट्रोल कर लेंगे तो जो रिएक्टिव पावर सप्लाई की जा रही है या कंज्यूम की जा रही है सिस्टम के द्वारा, मोटर के द्वारा, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। अब इसमें मान लीजिए एक कर्व हम और ड्रॉ करना चाहते हैं and that is between field current and power factor. ठीक है, तो फील्ड करंट और पावर फैक्टर बीच अगर आप कर्व ड्रॉ करना चाहेंगे तो देखिए मान लीजिए हमने लिया वाई एक्सिस पे और ये ले लिया हमने एक्स एक्सिस पे। यहाँ पे हम क्या दिखा रहे हैं, एक्स एक्सिस पे हमने दिखाया फील्ड करंट आई एफ और वाई एक्सिस पे हम क्या दिखा रहे हैं, वाई एक्सिस पे हम दिखा रहे हैं पावर फैक्टर, पावर फैक्टर। ठीक, जीरो हो गया। ये हमने यहाँ कहीं मान लिया, ये यूनिटी पावर फैक्टर यहाँ ये 1.0। ठीक, अब यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करेंगे नो लोड और हाफ लोड और फुल लोड को, तो देखिए इस तरह करवाएगा। सपोज कीजिए ये हमने ड्रॉ किया, ये आ गया से नो लोड, उसके बाद हमने ड्रॉ किया ये आ गया फुल लोड, और उसके बाद हमने ड्रॉ किया ये आ गया हमारा फुल लोड। तो ये एक तरह से ये हो गया फुल लोड, ठीक, और ये जो रेड वाला हमने कर्व बनाया है ये हो गया half load, half load, और ये जो नीला वाला हमने बनाया है ये हो गया नो लोड। तो इसको आप लिख सकते हैं दिस इज नो लोड। तो फील्ड करंट और पावर फैक्टर में आप कर्व ड्रॉ करेंगे तो इस तरह कर्व आएगा। अब इसमें इधर का जो रीजन है ये, ये रीजन है लैगिंग पावर फैक्टर का, this is for lagging power factor, और इधर का जो रीजन है वो है लीडिंग पावर फैक्टर का। ठीक, तो इस तरह से आप power factor versus field current curve draw कर सकते हैं। ठीक है, एक तरह से ये इन्वर्टेड भी हो गया। The highest point on each of these curve indicates unity power factor, यानी ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, जो हाईएस्ट पॉइंट है, देखिए मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट क्या है, ये सब यूनिटी पावर फैक्टर वाले पॉइंट है। It is to be noted that the field current for unity power factor at full load is more than the field current for unity power factor at no load. तो देखिए फील्ड करंट जो है नो लोड पे यूनिटी पावर फैक्टर कहाँ आ जा रहा है, इतनी वैल्यू पे ही आ जा रहा है, ये यहीं पे आ जा रहा है, जबकि फुल लोड पे आपको यूनिटी पावर फैक्टर यहाँ पे मिल रहा है, यानी फुल लोड पे आपको ज़्यादा फील्ड करंट चाहिए होगी यूनिटी पावर फैक्टर की कंडीशन को गेन करने के लिए। क्लियर? इसका मतलब इस फिगर से एक चीज और क्लियर है कि if the synchronous motor at full load is operating at unity power factor then removal of the shaft load causes the motor to operate at a leading power factor. ठीक है, अब इसमें हम अगर मिनिमम एक्साइटेशन की बात करें कि हम मिनिमम एक्साइटेशन, मिनिमम एक्साइटेशन, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा कि फ्रॉम फिगर दिस, ठीक है, मिनिमम एक्साइटेशन जो आता है वो हमें मालूम है क्या होता है, ये हम लोग ऑलरेडी पिछले वीडियो लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं जहाँ पे हमने मिनिमम एक्साइटेशन की बात की थी कि ई एफ मिनिमम जो आएगा वो कितना आता है हमारा, वो आता है हमारा power into XS divided by V. So this was all about the V curves of synchronous motor. तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.